Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम Documents के बारे में बात करेंगे कि admission के टाइम में हमें कौन-कौन से Documents की रिक्वायरमेंट है। Documents आप अभी से बनवा करके रख लें ताकि आपको admission के टाइम में किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मैं आपको एक-एक Documents के बारे में बताऊंगा कि गेट सर्टिफिकेट कहां से बनवाना है, medical फिटनेस सर्टिफिकेट कहां से बनवाना है, Single girl child candidate की कंडीशन में एफिडेविट कहां से बनवाना है, इसके बाद में बॉन्ड के बारे में और जितने सारे Documents हैं जैसे एंटी रैगिंग का हो गया, ये Documents सारे कहां-कहां से आपको बनवाने हैं और इनकी कब-कब रिक्वायरमेंट है, एक-एक Documents के बारे में मैं आपको अच्छी तरह से समझाऊंगा। तो जो भी Documents इनमें आपके पास अवेलेबल नहीं है वो Documents आप अभी बनवा लें। Documents की लिस्ट देखने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप Counselling के बारे में पूरी जानकारी लेना चाहते हैं तो all India, state, ayush, veterinary इन सब की बुक हमारे चैनल के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया गया है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, वहां पर अवेलेबल है। ये हमारी वेबसाइट है W W W dot chopra education dot in पर भी अवेलेबल है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आपकी जो भी डाउट होंगे हम दूर करने की कोशिश करेंगे। आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। इन बुक्स की जो खासियत है all india quota की, उसमें स्टेट या all india quota की बुक में सबसे पहले हमने चॉइस लिस्ट दी है 2023 की, जो आपके लिए काफी हेल्पफुल है। ऐसे स्टूडेंट जिनको ये पता नहीं है कि हमें कैसे चॉइस फिल करनी है, वो इस बुक में समझाया गया है, उसके हेल्प से आप चॉइस फिल कर सकते हैं। 4 साल की प्रीवियस ईयर की कट ऑफ दी गई है, जिससे आप एक Idea लगा सकते हैं कि आपको कहां पर कॉलेज मिलेगी। बॉन्ड वगैरह के बारे में, Documents वगैरह के बारे में, fees, सब कुछ इसमें क्या Counselling प्रोसेस है, स्टेट का क्या है, ऑल इंडिया का क्या है, सब कुछ के बारे में समझाया गया है। मैं सोचता हूं ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। अब बात करेंगे हम Documents की लिस्ट के बारे में कि Documents से क्या-क्या रिक्वायरमेंट है हमें, तो वो पूरी एक बार लिस्ट देख लेते हैं हम क्या Documents की अभी रिक्वायरमेंट है और कौन से Documents हमें बाद में जरूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले हम टेंथ की मार्कशीट की जरूरत पड़ेगी। उसका अगर किसी किसी स्टेट में सर्टिफिकेट अलग होता है, मार्कशीट अलग होती है, किसी स्टेट में एक ही होता है, सर्टिफिकेट मार्कशीट के अंदर ही होता है। तो आप ये चेक कर लें कि आपके स्टेट में उसी मार्कशीट में सर्टिफिकेट भी है क्या। तो ये आपको जरूरत पड़ेगी। एक तो टेंथ की मार्कशीट या सर्टिफिकेट, इसके बाद इलेवेंथ की मार्कशीट। किसी स्टूडेंट के पास में इलेवेंथ की मार्कशीट नहीं है तो फॉर्म फिल करते समय उसने नोट एप्लीकेबल लिखा होगा, तो उसके लिए जरूरत नहीं है इलेवेंथ की मार्कशीट, लेकिन फिर भी आपके पास इलेवेंथ की मार्कशीट है तो आप रख लें इसको। मैं ये बता दूं कि ये ओरिजिनल Documents के साथ-साथ आपको 2 सेट सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी की भी आवश्यकता होती है यहाँ पर, यानी कि 2 सेट फोटोकॉपी की आवश्यकता भी होती है। तो टेंथ की मार्कशीट हो गई, इलेवेंथ की मार्कशीट हो गई अगर आपके पास में है तो। इसके बाद में ट्वेल्थ की मार्कशीट या सर्टिफिकेट ये आपके पास जरूर होगा।
तो ये तीन रिक्वायरमेंट है यहाँ पर। इसके बाद में माइग्रेशन सर्टिफिकेट होता है, ये ट्वेल्थ का माइग्रेशन सर्टिफिकेट होगा आपका, या आपने लास्ट कॉलेज या स्कूल जहाँ से स्टडी छोड़ी होगी वहाँ का माइग्रेशन सर्टिफिकेट होगा। ये हर एक स्टूडेंट को मिलता है। माइग्रेशन का मतलब होता है कि वो बोर्ड एक सर्टिफिकेट देता है जिसमें ये लिखा होता है कि ये कहीं भी स्टडी करें, हमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। तो ये माइग्रेशन सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट है। इसके बाद करेक्टर सर्टिफिकेट, जो लास्ट स्कूल या इंस्टीट्यूशन कॉलेज से आप जो भी लास्ट का है आपका स्कूल या इंस्टीट्यूट, वहाँ से आपको एक करेक्टर सर्टिफिकेट मिलता है। वो करेक्टर सर्टिफिकेट की जरूरत है यहाँ पर। इसको किसी किसी जगह स्टडी एंड कंडक्ट सर्टिफिकेट भी कहा जाता है, स्टडी एंड कंडक्ट सर्टिफिकेट भी कहा जाता है इसी को, करेक्टर सर्टिफिकेट को। तो इसके कंफ्यूजन में ना रहें, ये इसकी रिक्वायरमेंट है। नेक्स्ट में है टीसी, ट्रांसफर सर्टिफिकेट, इसकी रिक्वायरमेंट होती है। तो ये सारे जितने भी Documents हो गए, ये आपके Documents एकेडमिक Documents हैं इतने सारे। तो ये सारे Documents ट्रांसफर सर्टिफिकेट तक जो सारे Documents हैं, ये सारे एकेडमिक Documents हैं। ये जो टेंथ और ट्वेल्थ की जो मार्कशीट है ये रिक्वायर्ड है ही है। माइग्रेशन आपका अगर आप बीएससी कर रहे हैं तो कॉलेज से मिलेगा, करेक्टर सर्टिफिकेट भी वहाँ से मिलेगा और टीसी भी वहाँ से मिलेगी। अगर आप कॉलेज कर रहे हैं, बीएससी में admission ले लिया है। अगर आपने ट्वेल्थ के बाद में कुछ भी नहीं किया है तो ये आपके पास अवेलेबल होंगे, क्योंकि ट्वेल्थ जहाँ से आपने की है ये तीनों सर्टिफिकेट आपको वहाँ से मिलेंगे जहाँ से आपने ट्वेल्थ पास की है। और जो बीएससी कर रहे हैं उनको ये सारे Documents कॉलेज से मिलेंगे, क्योंकि कॉलेज में admission लेते समय ये सारे Documents इन्होंने कॉलेज में डिपॉजिट कर दिए होंगे। इसके बाद बात करते हैं आगे नीट रिलेटेड। तो नीट रिलेटेड एक तो नीट का एडमिट कार्ड हो गया जो आपने रिसेंटली Exam दिया है उसकी रिक्वायरमेंट है, उसके दोनों पेज की रिक्वायरमेंट है। इसके बाद में स्कोर कार्ड की रिक्वायरमेंट है। यहाँ पर स्कोर कार्ड जो नीट का Result आएगा वो आपने संभाल के रखना है। तीसरा जो नीट का application form आपने फिल किया था उसकी रिक्वायरमेंट है, जिसे कंफर्मेशन पेज कहा जाता है, तो आप कंफर्मेशन पेज का संभाल के रख लें। तो ये तीन जो Documents हो गए वो नीट रिलेटेड हो गए। इसके बाद में हम आगे बात करते हैं नेक्स्ट Documents की। तो आईडी प्रूफ हर एक स्टूडेंट के पास होता है, आधार कार्ड होगा ही होगा, क्योंकि जब आपने नीट का Exam दिया था तो इसकी जरूरत हुई है आपको। पैन कार्ड होगा, पासपोर्ट होगा, वोटर आईडी होगा या ड्राइविंग लाइसेंस, इनमें से आप कोई भी आईडी प्रूफ रखें, इनकी फोटोकॉपी लगेगी आईडी प्रूफ की। इसके बाद पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ 10 से 12 कॉपी रख लें। ये वही रखने की कोशिश करें जो आपने नीट के application form में अपलोड किया था, तो उसकी 10-12 कॉपी आप बनवा के रख लें, ये भी admission के टाइम में जरूरत पड़ेगी।
Gap certificate, अगर जिन स्टूडेंट का ट्वेल्थ के बाद गैप हो गया है, जो बच्चे ट्वेल्थ के साथ इस बार सेलेक्ट हो रहे हैं तो उनको तो गैप सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है, क्योंकि ट्वेल्थ का Exam दिया है उन्होंने तो गैप की जरूरत नहीं है। लेकिन जो स्टूडेंट बीएससी में admission जिन्होंने नहीं लिया या एक साल बाद लिया या ट्वेल्थ के बाद में गैप हो गया है उनका, एक साल का दो साल का जो भी गैप हुआ है, वो गैप सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट है यहाँ पर। और वो गैप सर्टिफिकेट हमारी जो वेबसाइट है उसके डाउनलोड सेक्शन में आपको उसका फॉर्मेट मिल जाएगा, कैसे कैसे आपने बनवाना है। फिर भी आप उस पर यही लिखवाना है कि इस वजह से हमारा गैप रहा है, नीट प्रिपरेशन लिख देना उसमें, NEET 23 प्रिपरेशन या नीट प्रिपरेशन जो भी है, तो उसकी वजह से गैप रहा है, तो एक एफिडेट बनता है। आ, आप हंड्रेड रुपीज के स्टैम्प पर आप ये एफिडेट बनवा लें। एफिडेट बनाने के लिए सीधा आप कोर्ट में जाएंगे, किसी भी एडवोकेट को बोलेंगे तो वो एफिडेट बना देगा, उसकी नोटरी कर देगा। ज्यादा इसमें कुछ झमेला नहीं होता है, वहां टाइप वगैरह भी कर देते हैं। तो आपने सिंपली सी एक एफिडेट टाइप करवा लेना, उस पर यही लिखना है कि इस वजह से मेरा गैप हो गया है, मैं नीट की तैयारी कर रहा था या कर रही थी, उसकी वजह से ये हमारा गैप हुआ है इसमें। तो ये गैप सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट है, इससे ज्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। कोर्ट में ये पांच ही मिनट में ये गैप सर्टिफिकेट बन जाता है। इसके बाद medical फिटनेस सर्टिफिकेट, इसकी admission के टाइम में जरूरत होती है जब कॉलेज अलॉट हो जाता है। इसका फॉर्मेट भी हमारी वेबसाइट पर available है। तो medical सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट तब होती है जब कॉलेज अलॉट हो जाती है। किसी किसी स्टेट में कॉलेज खुद medical करवाते हैं, कॉलेज में खुद में ही medical होता है किसी किसी स्टेट में। तो ये अभी आपको बनवाने की जरूरत नहीं है। आपको जब कॉलेज अलॉट हो जाएगी तो उस कॉलेज की वेबसाइट पर ये क्लियरली मेंशन होगा कि आपको medical सर्टिफिकेट लेकर के आना है या फिर medical सर्टिफिकेट कॉलेज में ही बनेगा। तो ये आपको अभी बनवाने की जरूरत नहीं है। Domicile certificate, all India quota हमेशा डोमिसाइल फ्री होता है, उसमें सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं होती है। लेकिन state quota admission के लिए आपको यहाँ डोमिसाइल सर्टिफिकेट की जरूरत होती है। किसी किसी स्टेट में आप all india quota से admission लेंगे तो आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट देना होता है। अगर आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट नहीं है तो आपको नेशनलिटी सर्टिफिकेट देना होगा, कोई सा एक सर्टिफिकेट देना होगा। तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट तकरीबन स्टूडेंट के पास ही होता है, अगर नहीं होता है तो वो नेशनलिटी सर्टिफिकेट बनवा करके या फिर एक एफिडेट बना करके कि इस स्टेट के रहने वाले हैं या फिर जो इंडियन सिटीजन हैं तो उनके लिए एक एफिडेट बना के देने से हो जाएगा। नहीं तो अगर आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट है तो यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। इसके बाद में admission के टाइम में जब कॉलेज अलॉट हो जाती है तो एक एफिडेट लगता है एंटी रैगिंग का, स्टूडेंट और पेरेंट्स दोनों का लगता है ये एफिडेट। और इस एफिडेट को कॉलेज अलॉट होने के बाद आप एंटी रैगिंग डॉट इन की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। उसमें आपको कैंडिडेट की डिटेल फिल करनी है, पेरेंट्स की डिटेल फिल करनी है, एक अंडरटेकिंग ऑप्शन मिलेगा आपको, फिल अंडरटेकिंग ऑप्शन मिलेगा इस वेबसाइट पर। वो फिल करने के बाद आप प्रिंट ले सकते हैं और प्रिंट लेने के बाद आप कॉलेज में डिपॉजिट कर दें। किसी किसी कॉलेज में इसको एफिडेट पर लेते हैं तो इसको आप एफिडेट पर टाइप कर, करवा करके, स्टैम्प पेपर पर टाइप करवा के दे सकते हैं। तो ये आपको admission के टाइम में ज़रूरत पड़ेगी जब आपको कॉलेज अलॉट होगी, कॉलेज का नाम देना होता है यहाँ पर, स्टूडेंट पेरेंट्स का नाम देना होता है, तो इस वेबसाइट से आप इसको ऑनलाइन बनवा सकते हैं या कॉलेज में भी फॉर्मेट होता है, आप कॉलेज से फॉर्मेट लेकर के फिर आप एफिडेविट बना सकते हैं इसमें। तो ये तो थे मैंडेटरी Documents जो हर एक कैंडिडेट को इतने Documents की आवश्यकता तो है, चाहे कोई भी वो Documents हो। इनमें कुछ Documents admission के टाइम में ज़रूरत है जो मैंने आपको बता दिया है, जैसे Gap सर्टिफिकेट भी admission के टाइम में ज़रूरत है, medical सॉरी Gap तो पहले भी बनवा सकते हैं, medical फिटनेस admission के टाइम में ज़रूरत है, एफिडेविट admission के टाइम में। ये दो सर्टिफिकेट ऐसे हैं जो आप admission के टाइम में ही बनाने हैं, बाकी ये सारे सर्टिफिकेट आप बनवा के रख लें इसमें। अब ये तो थे मैंडेटरी सर्टिफिकेट। अब मैं आपको बताऊँ कुछ एडिशनल Documents हैं, कुछ एडिशनल Documents हैं जो आपको जो जिसके लिए एप्लीकेबल है उसी को बनवाने हैं। जैसे कि कास्ट सर्टिफिकेट, अगर जो candidate EWS, OBC, SC, ST से है, इस कैटेगरी से है तो उसको सर्टिफिकेट की ज़रूरत है। एससी और एसटी का सर्टिफिकेट तो लाइफ टाइम का होता है, उनको तो दोबारा बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, एक बार बन गया तो। ओबीसी का जो सर्टिफिकेट है वो ऑल इंडिया के लिए थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी टू से ट्वेंटी थ्री से पहले का, और ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट भी ये जो आपने application form फिल किया होगा उस समय लगाया होगा, नहीं तो अगर उस समय आपने डिक्लेरेशन लगाया है तो अभी ये आप सर्टिफिकेट बनवा लें इसमें। तो सर्टिफिकेट जो लगेंगे इसमें ईडब्ल्यूएस का है तो ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट लगाएँ, ओबीसी, एससी, एसटी जो भी है वो सर्टिफिकेट आप इसमें लगा सकते हैं। ये सर्टिफिकेट का फॉर्मेट स्टेट का भी चल जाता है, अगर स्टेट का आपके पास अवेलेबल नहीं है तो इंफॉर्मेशन बुलेटिन में, नीट की इंफॉर्मेशन बुलेटिन में इसका फॉर्मेट दे रखा है, उसके अकॉर्डिंग आप ये सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं इसमें। इसके बाद में जो कोई कैंडिडेट पीडब्ल्यूडी कैटेगरी का है तो वो इसके लिए बोर्ड निर्धारित किए गए हैं, यानी कि एक जो बारह तेरह बोर्ड हैं वो बोर्ड की लिस्ट इंफॉर्मेशन ब्रोचर में दे रखी है, वहाँ से आपको ये पीडब्ल्यूबीडी का बोर्ड ये सर्टिफिकेट बनवाना है। तो आप वेबसाइट पर एक बार चेक कर लें और जैसे ये Counselling शुरू होगी तब आप ये सर्टिफिकेट बनवा लें इसमें। इसके बाद में Single girl चाइल्ड, आपने देखा होगा कि नीट का एप्लीकेशन फिल करते समय ये आपके पास एक आपसे ये जरूर पूछा होगा कि क्या आप Single girl चाइल्ड हैं। इसका मतलब ये होता है कि आप अकेले ही फीमेल कैंडिडेट हैं, आपके जो पेरेंट्स के न तो कोई आपके अलावा कोई सन है न कोई डॉटर है। मतलब कहने का मतलब ये है कि आप अकेले ही हैं फीमेल कैंडिडेट अपने पेरेंट्स के, आपका कोई भाई भी नहीं है, आपकी कोई बहन भी नहीं है। तो ये ऑप्शन आपको पूछा गया था, अगर आपने यस दिया है तो आप ये एफिडेट बनवा लें, Single girl चाइल्ड का एफिडेट बना लें। ये हमारी वेबसाइट पर भी इसका फॉर्मेट अवेलेबल है और NEET 23 के इंफॉर्मेशन बुलेटिन में भी इसका फॉर्मेट अवेलेबल है, आप वहाँ से फॉर्मेट लेके बना सकते हैं। आपने अगर वहाँ पर यस ऑप्शन दिया है तो Single girl चाइल्ड का आपने यस ऑप्शन दिया है तो बनवा सकते हैं, इससे वैसे कोई बेनिफिट मिलता नहीं है। इसके बाद आईपी सर्टिफिकेट, जो ESIC कैंडिडेट हैं उनको आईपी सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट होती है।
ये मैं पहले जो ESIC का वीडियो बनाया था उसमें मैंने सारा बता दिया था कि सर्टिफिकेट आपने कैसे लेना है। इसके बाद में महाराष्ट्र स्टेट के लिए दो सर्टिफिकेट की और आवश्यकता होती है। महाराष्ट्र स्टेट में चाहे all india quota से admission हो किसी स्टूडेंट का या फिर किसी स्टूडेंट का state quota से admission हो, ये दो Documents की रिक्वायरमेंट है। एक होता है नेशनलिटी सर्टिफिकेट, जिसका फॉर्मेट मैंने अपने उस पर दे रखा है वेबसाइट में, और एक कास्ट वैलिडिटी सर्टिफिकेट। जो महाराष्ट्र के कैंडिडेट हैं उनके लिए तो ये अवेलेबल है फॉर्मेट, उनका तो बनता है, लेकिन जो अदर स्टेट कैंडिडेट हैं उनको भी इन दोनों की रिक्वायरमेंट है अगर उनका all india quota से महाराष्ट्र स्टेट में admission होता है तो। तो इसका फॉर्मेट अवेलेबल है, आप ये बनवा सकते हैं यहाँ से। लेकिन ये आपको admission के बाद में ही, आपको कॉलेज अलॉट होने के बाद में ही बनाना है, क्योंकि महाराष्ट्र स्टेट की कॉलेज अलॉट होती है तभी बनाना है, दूसरे स्टेट में ये नहीं लगता है। इसके बाद में बॉन्ड, किसी स्टेट में बॉन्ड है किसी में नहीं है, तो आपको कॉलेज अलॉट होने के बाद में इस Documents की जरूरत है। फॉर्मेट आप कॉलेज की वेबसाइट से ले सकते हैं, वहाँ से आपको मिल जाएगा, नहीं तो जब आप कॉलेज में admission के लिए जाएँगे तो वहाँ से भी आपको फॉर्मेट मिल जाएगा। तो ये एडिशनल Documents हैं, बाकी जो जिनके लिए एप्लीकेबल हैं वो कैंडिडेट्स के लिए। इसके बाद में आता है एनआरआई कैंडिडेट्स के लिए। तो एनआरआई कैंडिडेट के लिए स्पॉन्सर की पासपोर्ट कॉपी लगेगी यहाँ पर, और एफिडेट लगेगा एक कि अगर ये fees नहीं देते हैं तो इनका पूरा fees मैं अदा करूँगा। ये स्पॉन्सर ये एफिडेट देंगे एक, और रिलेशनशिप का क्या रिलेशन है आपके उसमें जो स्पॉन्सर हैं, क्या रिलेशनशिप है कैंडिडेट के साथ में, और एक एम्बेसी सर्टिफिकेट की जरूरत है इसमें। तो ये मेनली Documents की रिक्वायरमेंट है। ये Documents आप पहले बनवा के रख लें। मैंने आपको बता दिया है कि कौन से Documents की कब कब जरूरत होती है। एक बार फिर से मैं समराइज करवा देता हूँ। टेंथ की मार्कशीट, इलेवंथ की मार्कशीट अगर आपके पास है तो ट्वेल्थ की marksheet, migration certificate, character certificate, transfer certificate, NEET का admit card, score card, confirmation page, ID proof, passport size की photo, gap certificate, medical fitness, ये जरूरत होगी जब आपको कॉलेज अलॉट हो जाएगी उसके बाद बनवाना है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट, एफिडेट भी आपको ये दो Documents ये आपको बाद में जरूरत होगी medical फिटनेस सर्टिफिकेट की और एफिडेट एंटी रैगिंग की। तो ये दो Documents की बाद में जरूरत है। इसके लिए अगर आप एप्लीकेबल हैं तो कास्ट सर्टिफिकेट बनवा लें, पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट बनवा लें, या एप्लीकेबल है तो Single girl चाइल्ड आपने अगर फिल किया है तो ये सर्टिफिकेट बनवा लें आप। आईपी सर्टिफिकेट ESIC के लिए जरूरत है, वो ESIC के कैंडिडेट को रिक्वायरमेंट है इसकी। अगर आपका महाराष्ट्र स्टेट में all india quota के तहत भी admission होता है तो नेशनलिटी सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट होगी, कास्ट वैलिडिटी की रिक्वायरमेंट होगी। बॉन्ड आपको कॉलेज अलॉट होने के बाद में कॉलेज की वेबसाइट पर इसका फॉर्मेट मिल जाएगा। और एनआरआई के लिए पासपोर्ट चाहिए स्पॉन्सर का, और एफिडेट चाहिए एक, और रिलेशन एफिडेट चाहिए, और एम्बेसी सर्टिफिकेट चाहिए। तो ये Documents की रिक्वायरमेंट है जो आपको admission के टाइम में ये Documents लगेंगे। तो आप इन Documents को जो जो एप्लीकेबल हैं, आपके पास में Documents नहीं है, वो अभी बनवा के रख ले ताकि बाद में admission के टाइम में किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम ना हो। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इस प्रकार की इंफॉर्मेशन Counselling रिलेटेड हम सारी इंफॉर्मेशन लेके आते रहते हैं। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।